Hey everyone, this is Atiya Zainab and today I'm going to differentiate little, a little, the little. Little का मतलब होता है थोड़ा, राइट? लेकिन Little के आगे जब हम ए लगा देते हैं या फिर हम दा लगा देते हैं तो भी क्या उसका मतलब थोड़ा ही रह जाता है या कुछ Difference सामने आता है? तो उसी पे आज डिस्कशन करना है मुझे। Let's get started. सबसे पहले आपको ये समझना है कि तीनों हमारे एडजेक्टिव्स होते हैं। एडजेक्टिव्स क्यों कह रहे हैं इसको? क्योंकि एडजेक्टिव्स का काम होता है नाउन्स को डिस्क्राइब करना। तो जब कभी हम किसी नाउन की थोड़ी सी, छोटी सी, कम सी क्वांटिटी को डिस्क्राइब करना चाहते हैं तो हम इन वर्ड्स का यूज़ करते हैं, little, a little, the little. तो सबसे पहले तो आपको ये पता चला कि little, a little, the little तीनों आपके एडजेक्टिव्स हैं। Let's take example. He has little influence. तो influence is a noun, abstract noun, you know that. तो little influence, little will be your adjective. Similarly, he showed little mercy. तो mercy is a noun, little again will be the adjective. तो सबसे पहले आपने ये समझा कि little, a little, the little तीनों ही आपके एडजेक्टिव्स होते हैं। दूसरी बात जानने के लिए आपकी ये है कि little, a little, the little का यूज हम करते हैं अनकाउंटेबल नाउन्स के साथ। काउंटेबल नाउन्स के साथ इनका यूज नहीं होता। तो बताते चलूँ आपको कि काउंटेबल नाउन्स, अनकाउंटेबल नाउन्स क्या होते हैं। काउंटेबल नाउन्स उनको हम लोग वन टू थ्री, एक दो तीन चार पाँच करके गिन सकते हैं, ठीक है। जैसे आपके सामने कुछ बॉटल्स पड़ी हुई हैं, ठीक, तो आप बॉटल्स को काउंट कर सकते हो। क्या कह के बॉटल को काउंट करोगे? एक किलो बॉटल, दो किलो बॉटल? नहीं, आप क्वांटिटी का यूज़ नहीं करोगे, आप केजी का यूज़ नहीं करोगे, आप डायरेक्टली नंबर्स का यूज़ करोगे, one two three four, right. तो बॉटल क्या हुआ आपका? बॉटल काउंटेबल नाउन हुआ। Similarly books, similarly copies, pillows, windows, यानी जितनी भी ऐसे नाउन्स हैं, जितने भी ऐसे नाउन्स हैं जिनको आप वन टू थ्री करके काउंट कर सकते हो, वो आपके कहलाते हैं काउंटेबल नाउन्स। इसको हम और तरीके से भी जान सकते हैं कि जिन नाउन्स का आप प्लूरल बना सकते हो, एस ऐड करके, ई एस ऐड करके, वी ई एस ऐड करके, ई एन ऐड करके, वट एवर, अगर आप उसका प्लूरल बना सकते हो, ठीक है, तो वो कहलाते हैं काउंटेबल नाउन्स। दूसरा तरीका क्या होता है, अगर आप उसको वन टू थ्री करके गिन सकते हो तो वो होता है आपका काउंटेबल नाउन्स, ठीक है। तो भाई हम लोग काउंटेबल नाउन्स के साथ Little का यूज़ नहीं कर सकते। जैसे मुझे बोलना है कि थोड़ी बहुत बॉटल्स वहाँ बची हैं, तो I can not say there are little bottles, I can not say that. उसके लिए वर्ड बनता है few, ठीक है। उसके लिए क्या वर्ड बनता है बेटा? Few बनता है, few और few the few. और अनकाउंटेबल नाउन्स क्या होते हैं? अनकाउंटेबल नाउन्स वो होते हैं जिनको आप एक दो तीन करके नहीं गिनोगे, जिनको आपको गिनने के लिए कुछ ना कुछ क्वांटिटी का यूज करना होगा। जैसे वाटर है तो we can not say one water, two water, we need a unit, litres, right. Similarly rice, we can not count one rice, two rice, three rice, we need kilogram, right, unit. तो ऐसे जो नाउन्स होते हैं जिनको हम वन टू थ्री करके नहीं काउंट कर सकते, वो कहलाते हैं हमारे अनकाउंटेबल नाउन्स, या फिर हम कह सकते हैं जिनको हम प्लूरल नहीं बना सकते, ठीक है? जैसे कि राइस का राइजेस नहीं होता, मनी का मनीज नहीं हो सकता है, ठीक? तो ये सारे जो वर्ड्स होते हैं इन्हें कहते हैं अनकाउंटेबल नाउन्स। तो मैं आपको ये सब क्यों बता रही हूँ, इसलिए बता रही हूँ कि, कि little, a little, the little का यूज आप केवल करोगे किसके साथ, अनकाउंटेबल नाउन्स के साथ। यानी कि अगर ऐसा कोई नाउन होगा जिसमें आप एस ऐड नहीं कर सकते हो, उन्हीं के साथ ही आप little, a little, the little का यूज करोगे। अब सीधे हम समझते हैं कि little, a little, the little में तीनों में क्या डिफरेंस होता है। तो सबसे पहले Little का मतलब होता है not much, या फिर हम कह सकते हैं हार्डली एनी। इसका हिंदी मतलब होगा ना के बराबर। अगर कोई चीज़ इतनी कम है कि वो ना के बराबर है, आपका काम नहीं चल सकता, बिल्कुल ना के बराबर चीज़ है, यानी आप नेगेटिव सेंस में उसकी क्वांटिटी को रिप्रेजेंट करना चाह रहे हो, उसकी थोड़ी सी क्वांटिटी को नेगेटिवली रिप्रेजेंट करना चाह रहे हो किसी सेंटेंस में, तो फिर आप Little का यूज़ करते हो। तो फिर से सुन लीजिए, अगर कोई चीज़ इतनी कम है कि वो ना के बराबर है, यानी आपको नेगेटिव सेंस देना है, आपका काम नहीं चल सकता है उतनी चीज़ से, तो फिर हम यूज़ करते हैं Little का। For example, there is little hope of his recovery, that means उसके रिकवर होने की उम्मीद ना के बराबर है, ठीक है। आगे लिखा भी हुआ है that is he is not likely to recover, वो रिकवर होने लायक है नहीं, right. He showed little concern for his nephew, उसने अपने नेफ्यू पर बहुत ही कम यानी ना के बराबर ही ध्यान दिया, ठीक है। He has little influence with his old followers. तो आप जितने भी एग्जाम्पल्स यहाँ पे देख रहे हो, इन सारे एग्जाम्पल्स में नेगेटिविटी शो हो रही है, ठीक है। तो Little का यूज हम क्यों करते हैं, नेगेटिव सेंस में करते हैं। इसका मतलब क्या होता है, ना के बराबर। अब बात करते हैं आ Little की। तो Little का मतलब था ना के बराबर, जब आपने इसमें ए लगा दिया तो उसमें थोड़ी बहुत जान आ गई, यानी अगर कोई चीज़ कम तो है लेकिन इतनी कम भी नहीं है कि आपका काम नहीं चल सकता है, यानी आपके पास इतनी चीज़ें है कि आप काम चला सकते हो, है वो थोड़ी बहुत ज़्यादा नहीं है बट you can do, आपका काम चल सकता है, आप चल सकते हो उसके साथ, राइट। तो Little का यूज़ हम नेगेटिवली करते हैं, लेकिन अगर हमको पॉजिटिवली बताना है तो हम यूज़ करते हैं आ Little. इसलिए आ Little का मतलब होता है सम, दो not much, बहुत ज़्यादा तो नहीं, लेकिन हाँ ना के बराबर तो नहीं है, ठीक है। तो जब ना के बराबर था तो हम यूज़ कर रहे थे Little, यानी नेगेटिव सेंस में यूज़ किया जाता है Little, जबकि पॉजिटिवली यूज़ किया जाता है आ Little. फॉर एग्जाम्पल, अगर किसी के सही होने के चांसेस आपको थोड़े बहुत दिख रहे हैं तो आप वहां पे there is little hope नहीं कहोगे, ठीक है। आप क्या बोलोगे, there is a little hope of his recovery. Similarly sentence number second, a little tact would have saved the situation. Third example, a little knowledge is a dangerous thing. तो तीनों ही सेंटेंसेस में नेगेटिव सेंस नहीं आ रहा है, पॉजिटिव सेंस आ रहा है।
आपको कंफ्यूजन ना हो तो मैं सेंटेंस का मीनिंग क्लियर कर देती हूँ। सेकेंड सेंटेंस कह रहा है कि थोड़ी बहुत भी अंडरस्टैंडिंग, टैक्ट कहते हैं समझदारी को, अंडरस्टैंडिंग को, ठीक है, थोड़ी बहुत भी समझदारी सिचुएशन को बचा सकती थी, राइट। तो यहाँ पे सम का सेंस आ रहा है। सिमिलरली थर्ड सेंटेंस है कि अ Little नॉलेज, यानी कि थोड़ी बहुत जो नॉलेज होती है पॉजिटिवली, जो थोड़ी बहुत नॉलेज वाकई लोगों के पास होती है वो बहुत खतरनाक होती है। खतरनाक क्यों होती है थोड़ी बहुत नॉलेज? अगर आपने थोड़ी बहुत नॉलेज किसी के सामने दिखाई तो क्या पता कोई आपसे और उसके आगे क्वेश्चन पूछे, तब तो आप आंसर नहीं कर पाओगे क्योंकि आपके पास नॉलेज थोड़ी सी है। तो यहाँ भी सम का सेंस आ रहा है, नेगेटिव सेंस ना के बराबर सेंस नहीं आ रहा है, इसीलिए हमने अ Little का यूज़ किया है।
Now let's understand what is the meaning of the little and when do we use it. The little का मतलब होता है not much but all there is.
Not much का मतलब वही है कि क्वांटिटी सम है, क्वांटिटी बढ़ नहीं गई है, क्वांटिटी अभी भी अ Little वाली ही है, ठीक है, लेकिन सारे के सारे क्वांटिटी को आप पॉइंट आउट करना चाह रहे हो। फिर से समझ लीजिए, The Little का यूज़ करते हैं हम पॉजिटिव सेंस में ही, लेकिन जब हमें किसी भी नाउन की जो क्वांटिटी हम बात कर रहे हैं, डिस्कस कर रहे हैं सेंटेंस में, उसको लिंक कर रहे हैं किसी और तरफ, उस पूरी की पूरी क्वांटिटी के सारे के सारे क्वांटिटी को लिंक कर रहे हैं किसी इंसान से या किसी चीज़ से, ठीक है। और लिंक करने के लिए आपको एक रिलेटिव प्रोनाउन ज़रूर दिया होता है इस सेंटेंस में, ठीक है। तो वहाँ पे यूज़ होता है The Little. इसका मतलब होता है कि जितना भी है उतना थोड़ा बहुत सारा, ठीक है। जैसे कि आप एग्जाम्पल समझिएगा, the little information he had was not quite reliable. थोड़ी बहुत इंफॉर्मेशन जो उसके पास थी भरोसे लायक बिल्कुल भी नहीं थी। तो थोड़ी बहुत इंफॉर्मेशन, किसकी इंफॉर्मेशन की बात करें? जनरल आमतौर पर थोड़ी बहुत इंफॉर्मेशन की बात नहीं हो रही है, ये लिंक किया जा रहा है एक इंसान से, उसके पास जो थोड़ी बहुत इंफॉर्मेशन थी, ठीक है, तो उसके पास जो थोड़ी बहुत थी, इसके लिए हम यूज़ करते हैं The Little. है यहाँ भी पॉजिटिव सेंस ही, लेकिन हम आ Little का यूज़ नहीं करते हैं क्योंकि हम पॉइंट आउट कर रहे हैं किसी खास इंसान की तरफ। तो किसी खास इंसान की तरफ पॉइंट आउट करने के लिए आर्टिकल द का यूज़ किया जाता है, इसीलिए हम यहाँ पे यूज़ करते हैं The Little का। सिमिलरली नेक्स्ट एग्जाम्पल देख सकते हो आप, the little knowledge of carpentry that he possessed stood him in good stead. Again थोड़ी बहुत ही नॉलेज की बात हो रही है, कारपेंट्री की थोड़ी बहुत नॉलेज जो उसको आती थी, तो किसको आती थी? ही पजेस्ड। तो फिर हम क्या कर रहे हैं, लिंक कर रहे हैं थोड़ी बहुत नॉलेज किसकी तरफ? ही की तरफ। तो अगर आपको सेंटेंस में कोई रिलेटेड प्रोनाउन दिख रहा है साफ साफ और उस इंसान की नॉलेज, उस इंसान की किसी भी चीज़ की थोड़ी सी क्वांटिटी का डिस्कशन किया जा रहा है सेंटेंस में, तो फिर आप वहाँ पे The Little का यूज़ करते हो, ठीक है। तो पहचान क्या होती है? आपको एक related pronoun that, who, which या वो खुद इंसान दिया होगा सेंटेंस में, तो फिर आप वहाँ यूज़ करते हो The Little. आई होप आपको मीनिंग समझ में आ गया होगा, not much but all there is, यानी ज़्यादा तो नहीं लेकिन पूरा का पूरा।
A little, the little दोनों ही यूज़ किए जाते हैं पॉजिटिव सेंस के लिए, लेकिन अगर सेंटेंस में रिलेटिव प्रोनाउन या फिर हम कहें कि वो थोड़ी सी क्वांटिटी किसी इंसान, किसी चीज़ की तरफ लिंक हो रही है, एक रिलेटिव प्रोनाउन आपको दे रखा है, नहीं भी दे रखा होता है तो किसी इंसान की तरफ या किसी चीज़ की तरफ पॉइंट आउट किया जा रहा है, डिमॉन्स्ट्रेट किया जा रहा है, तो फिर आप वहाँ पे the little का यूज़ करते हो। और अगर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, दैट नहीं आ रहा है, किसी इंसान से लिंक नहीं हो रहा है, ठीक है, तो फिर आप यूज़ करते हो अ लिटिल का। In order to make it more crystal clear, let's discuss one exercise. First sentence is grain they had was damaged by sea water. आप देख सकते हो they had, वो अनाज जो उनके पास था, लिंक किया जा रहा है उनका अनाज, राइट? तो फिर क्या आएगा? The little, the little grain they had. Second is dash precaution is necessary in handling that machine. यहाँ पे कोई भी पॉइंट आउट नहीं हो रहा है, तो आप क्या लगाओगे? A little precaution is necessary, यानी some precaution is necessary in handling that machine. Third sentence में भी कोई भी लिंक नहीं हो रहा है। Dash care could have prevented the catastrophe, थोड़ी बहुत केयर उस कैटेस्ट्रॉफी को रोक सकती थी, तो यहाँ पे आएगा अ लिटिल, पॉजिटिव केयर की बात हो रही है, सम केयर, तो अ लिटिल का यूज होगा। फोर्थ सेंटेंस में देख रहे हो आप दैट ही हैज, अगेन आ गया रिलेटिव प्रोनाउन, तो क्या लगाओगे आप? The little influence that he has. Fifth आपका अगेन दे रखा है knowledge of French that he has, तो दैट अगेन आ गया आपका, तो आपको पता है जब कभी भी दैट आ जाता है तो फिर हम यूज करते हैं the little का। Little a little the little का अगर आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया है तो सेम कॉन्सेप्ट होता है few a few the few का। Difference क्या होता है पीछे मैं बता चुकी हूँ। अगर सेंटेंस में दिया गया नाउन काउंटेबल होता है तो फिर आप यूज करते हो few a few the few का, और अगर अनकाउंटेबल होता है तो फिर आप यूज करते हो little a little the little का। अदरवाइज कोई Difference नहीं है, जो मीनिंग होता है लिटिल का वही मीनिंग होता है few का, जो मीनिंग होता है अ लिटिल का वही मीनिंग होता है अ few का, और जो सेंस देता है the little वही सेंस होता है the few का। इसको भी देख लेते हैं एक बार। Few का मतलब नॉट मैनी, हार्डली एनी, जैसे लिटिल का मतलब ना के बराबर मैंने आपको बताया था, few का मतलब भी होता है ना के बराबर। अगर आपको नेगेटिव सेंस में ना के बराबर के सेंस में आपको कुछ शब्द का या थोड़ा शब्द का इस्तेमाल करना है किन नाउन्स के साथ, काउंटेबल नाउन्स के साथ, तो फिर आप यूज करते हो few का। For example, few persons can keep a secret, यानी ना के बराबर ही लोग होते हैं जो सीक्रेट को कीप कर पाए। Few people are so hopeless as drunkards, right. तो all these sentences contain few, और इसका मतलब क्या है, ना के बराबर। तो लिटिल का मतलब भी ना के बराबर था, few का मतलब भी ना के बराबर है। Difference क्या है, लिटिल यूज होता है अनकाउंटेबल के साथ, few यूज होता है काउंटेबल के साथ। जिस तरीके से आ लिटिल का मतलब मैंने आपको बताया था सम, थोड़ा, पॉजिटिव सेंस में यूज़ किया जाता है। जब चीज़ इतनी है कि आपका काम चल सकता है तो फिर आप वहाँ पे अ Little का यूज़ कर रहे थे। सिमिलरली अगर काउंटेबल नाउन्स, काउंटेबल आइटम्स कुछ ऐसे हैं जो आपके काम आ सकते हैं, ना के सेंस में नहीं है, ना के बराबर नहीं है, थोड़ा बहुत है, आपका काम चल सकता है, यानी आप पॉजिटिवली उसको रिप्रेजेंट करना चाह रहे हो थोड़ी बहुत क्वांटिटी को, किसके लिए? काउंटेबल नाउन्स के लिए, तो फिर आप यूज़ करोगे अ few का। For example, a few words spoken in earnest will convince him, a few Parsis write Gujarati correctly. Last है आपका The few, जैसे मैंने आपको The Little में समझाया था, not much but all there is. Similarly यहाँ पे आप क्या बोलोगे? Not many, तो मच की जगह मैनी क्यों लिख दिया? क्योंकि The few use होता है काउंटेबल नाउन्स के साथ, मीनिंग वही है, ठीक है, थोड़ा ही, ज़्यादा तो नहीं, थोड़ा ही, लेकिन पूरा का पूरा। जिस तरीके से The Little हम यूज़ करते हैं जब हमें एक रिलेटिव प्रोनाउन that दिया रहता है, यानी हम किसी चीज़ से लिंक करते हैं, यहाँ भी वही है बिल्कुल। अगर थोड़े बहुत आइटम्स ऐसे हैं काउंटेबल नाउन्स के जो किसी इंसान की तरफ पॉइंट आउट हो रहे हैं, यानी कि दैट आपको दे रखा है, तो फिर आप यूज़ करते हो The few का। दैट नहीं दे रखा है, इंसान से लिंक नहीं हो रहा है, कॉमनली बात हो रही है, जनरली बात हो रही है, तो फिर आप यूज़ करते हो अ few का, ठीक है। जिस तरीके से अ Little, The Little दोनों ही पॉजिटिवली यूज़ होता है, लेकिन डिफरेंस होता है। Similarly a few, The few में भी डिफरेंस होता है, जो कि मैंने आपको बता दिया। अगर आपको few, a few, The few tough लग रहा है तो आप little a little, The little को फिर से सुनिएगा, फिर आप कंपेयर करिएगा, बिल्कुल एग्जैक्टली सेम है, डिफरेंस केवल काउंटेबल एंड अनकाउंटेबल नाउन्स का है। अब एक exercise a few, The few के भी देख लेते हैं, जिससे आपके अंदर कॉन्फिडेंस आ जाएगा। फर्स्ट सेंटेंस है dash public libraries that we have. तो अभी भी मैंने आपको बताया, अगर सेंटेंस पॉइंट आउट कर रहा है, लिंक कर रहा है किसी खास लोग की तरफ, ठीक है, जैसे यहाँ पे रिलेटिव प्रोनाउन that दे रखा है तो इस वजह से हम The few का यूज़ करेंगे। Second again that are left, तो आएगा आपका The few. थर्ड में आप देख सकते हो यहाँ पे कोई दैट वैट नहीं आ रहा है, यहाँ पे पॉजिटिवली बात हो रही है, तो आप यूज़ करोगे अ few. फोर्थ सेंटेंस में आएगा आपका अ few. कुछ लोग कंफ्यूज हो सकते हैं कि मैम यहाँ तो डैट लगा हुआ है और आप बता रही हैं कि अ few आएगा, तो ध्यान से देखिएगा, लिखा हुआ है a few days rest is all that is needed. तो यहाँ पे दैट का यूज़ डेज के लिए नहीं हो रहा है, राइट। That का यूज़ अगर पॉइंट आउट साफ साफ उस अनकाउंटेबल या काउंटेबल नाउन्स के लिए होता है तो The Little, The few का यूज़ होता है, ठीक है। यहाँ पे दैट का यूज़ हो रहा है पूरे सेंटेंस के लिए, this is what is needed, right, not the days which is needed, understanding. तो रेस्ट इज नीडेड, डेज के लिए that is needed नहीं यूज़ हो रहा है। तो अगर खास उस थोड़ी क्वांटिटी के लिए ही दैट का यूज़ किया जा रहा है तो फिर आप द शब्द का यूज़ करोगे, राइट। इसी वजह से फोर्थ का आंसर क्या होगा, अ few.
फिफ्थ हो जाएगा a few, sixth a few, seventh a few, eighth the few, ninth a few, tenth a few, eleventh also will be a few, twelfth a few, thirteenth the few, fourteenth the few. I wish दोनों कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो गए होंगे। अगर आपको अभी भी किसी सेंटेंस में कोई भी प्रॉब्लम है कमेंट बॉक्स में लिख के मुझे ज़रूर बताइए। That's all for today, thank you for watching.